हेलो गाइस, आज की इस Video में हम आपको बताएंगे कि हम अपने Mobikwik ऐप से घर बैठे-बैठे किसी भी स्टेट का बिजली का बिल कैसे पे कर सकते हैं और सौ रुपये का कैशबैक कैसे पा सकते हैं। तो ये सारी जानकारी पाने के लिए इस Video को आप ध्यान से एंड तक देखते रहिए। तो सबसे पहले यहाँ पर हमें अपने Mobikwik ऐप को ओपन कर लेना है। ओपन करने के बाद कुछ इस तरह का पेज ओपन हो जाएगा। हमारी Mobikwik की Application में इस तरह का होम इंटरफेस ओपन हो जाएगा। अब ऊपर की तरफ आप देख सकते हैं यहाँ पर हमारे Mobikwik का बैलेंस शो होने लगेगा, तो हम यहाँ पर क्लिक कर लेते हैं। क्लिक करने के बाद आप देख सकते हैं मेरा जो टोटल बैलेंस है वो दस हज़ार रुपये है। अब गाइज मुझे Mobikwik की तरफ से जिप लिमिट मिली है और Mobikwik की तरफ से मुझे दस हज़ार रुपये की लिमिट मिली है, तो वो हमारा जिप बैलेंस यहाँ पर शो हो रहा है। तो अगर आपको ये जिप बैलेंस लिमिट Mobikwik की तरफ से चाहिए तो इसके ऊपर मैं ऑलरेडी Video बना चुका हूँ, डिस्क्रिप्शन में आपको लिंक मिल जाएगा, तो आप उस Video को भी देख सकते हैं। और नीचे की तरफ यहाँ पर हमारा मैन वॉलेट बैलेंस शो होने लगेगा। इस टाइम हमारा मैन वॉलेट बैलेंस कुछ नहीं है तो जीरो रुपीज़ है। ऊपर की तरफ अगर हम स्क्रॉल करेंगे तो यहाँ पर हमारा सुपर कैश शो होने लगेगा। तो फिलहाल हमारा जो सुपर कैश है वो एक सौ आठ रुपये अठासी पैसे है। तो चलिए अब हम आपको बताते हैं कि हम Mobikwik ऐप के थ्रू अपना बिजली का बिल पे करके सौ रुपये का कैशबैक कैसे पा सकते हैं। तो उसके लिए हमें होम ऑप्शन पर क्लिक कर लेना है। क्लिक करने के बाद यहाँ पर लिखा हुआ है सी ऑल सर्विसेज, तो हम यहाँ पर क्लिक कर लेते हैं। क्लिक करने के बाद आप देख सकते हैं यहाँ पर कई सारे ऑप्शन यहाँ पर शो होने लगेंगे। तो आप यहाँ पर जो भी ट्रांजैक्शन करना चाहें आप Mobikwik ऐप के थ्रू कर सकते हैं। तो आप यहाँ पर रिचार्ज एंड बिल पेमेंट में देख सकते हैं, mobile D T H, electricity bill payment, credit card bill payment आप यहाँ से कर सकते हैं। तो हम यहाँ पर इलेक्ट्रिसिटी वाले ऑप्शन पर क्लिक कर लेते हैं। क्लिक करने के बाद ये थोड़ा लोड लेगा तो हमें वेट कर लेना है। अब आप यहाँ पर देख सकते हैं इस तरह का पेज ओपन हो जाएगा और ऊपर की तरफ लिखा हुआ है इलेक्ट्रिसिटी बोर्ड्स। तो अब यहाँ पर आपका जिस भी स्टेट का इलेक्ट्रिसिटी बोर्ड है वो आपको यहाँ पर सिलेक्ट कर देना होगा। आप इसके अलावा ऊपर की तरफ सर्च भी कर सकते हैं। तो अगर हम यहाँ पर क्लिक करेंगे तो हम टाइप कर लेते हैं बी एस ई एस, तो यहाँ पर आ जाएगा बी एस ई एस राजधानी या फिर B S E S Yamuna. तो हम B S E S Yamuna option पर क्लिक कर लेंगे। ये हमारे दिल्ली का बिजली का बिल है और जो आपका बिजली का बिल होता है उसके ऊपर आपका इलेक्ट्रिसिटी बोर्ड लिखा होता है। अब इधर लिखा हुआ है सी ए नंबर, तो हमें यहाँ पर अपना सी ए नंबर एंटर कर लेना है। अब ये जो आपका सी ए नंबर होता है ये भी आपके बिल के ऊपर ही लिखा होता है, तो हम वहां से देखकर एंटर कर लेते हैं। तो गाइस आप यहाँ पर देख सकते हैं जो हमारी बिजली कंपनी है B S E S Yamuna power limited, अभी मैंने अपने Mobikwik Application में सेलेक्ट किया था तो वो यहाँ पर उसका नाम भी लिखा हुआ है। और गाइस जो हमारा सी ए नंबर है वो भी यहाँ पर लिखा हुआ है सी ए नंबर, इसके आगे ये सी ए नंबर है तो वो हमें एंटर कर देना है। अगर अकाउंट नंबर लिखा हुआ है तो आप अकाउंट नंबर एंटर कर लीजिए अपने बिल में से देखकर। तो हमने यहाँ पर अपना सी ए नंबर एंटर कर लिया है। उसके बाद हमें कंटिन्यू ऑप्शन पर क्लिक कर लेना है। क्लिक करने के बाद आप देख सकते हैं यहाँ पर लिखा हुआ है बिल पेमेंट फॉर, यहाँ पर जिसके नाम पर इलेक्ट्रिसिटी बिल होगा, जिसके नाम पर इलेक्ट्रिसिटी कनेक्शन होगा, उनका नाम यहाँ पर आ जाएगा। नीचे की तरफ यहाँ पर बिल का अमाउंट आ जाएगा, कितने रुपए का हमारा बिजली का बिल है, तो चार हज़ार छः सौ अस्सी रुपये का हमारा बिजली का बिल है। ड्यू डेट है इसकी चार मई दो हज़ार इक्कीस और बिल का अमाउंट आ जाएगा टोटल। उसके नीचे लिखा हुआ है remind me for furthering bill payment. तो यहाँ पर इसका मतलब यह है कि अगर आप इस ऑप्शन पर टिक करके पेमेंट कर देंगे तो ये Mobikwik ऐप हर महीने आपको नोटिफिकेशन सेंड करता रहेगा कि आपका इतने रुपए का बिल है और आपको उसको पे करना है। तो हम इसको इस तरह से अनटिक कर देंगे और पे ऑप्शन पर क्लिक कर लेना है। तो अब यहाँ पर हमारे इस तरह का पेज ओपन हो जाएगा। सी मोर वाले ऑप्शन पर हम जैसे ही क्लिक करेंगे तो नाम, ड्यू डेट और बिल का अमाउंट शो होने लगेगा। तो हम इसको शो लेस कर देते हैं। उसके बाद यहाँ पर लिखा हुआ है हमारे बिल का अमाउंट, नीचे की तरफ लिखा हुआ है अप्लाई या कूपन और यूज सुपर कैश। तो हम यहाँ पर क्लिक कर लेते हैं। तो अब आप ऊपर की तरफ देख सकते हैं, मैंने स्टार्टिंग में आपको वीडियो के स्टार्टिंग में अपना सुपर कैश बैलेंस दिखाया था एक सौ आठ रुपये अठासी पैसे। तो एक सौ आठ रुपये में से पैंतीस रुपये का हमारा डिस्काउंट हो रहा है, सुपर कैश यूज़ हो रहा है। तो अगर हम यहाँ पर क्लिक कर लेंगे तो पैंतीस रुपये ऑफ हो जाएंगे, पैंतीस रुपये का डिस्काउंट हो जाएगा और बाकी का अमाउंट हम पे कर सकते हैं अपने बैंक अकाउंट से। तो अगर हम अप्लाई या कूपन वाले ऑप्शन पर फिर से क्लिक करेंगे तो हमें यहाँ पर सौ रुपये का कैशबैक लेना है। तो हमें यहाँ पर नीचे की तरफ कई सारे प्रोमो कोड्स मिल जाएंगे, जैसे कि लाइट हंड्रेड, बिजली bill, India cashback fifty, zip five hundred. तो आपको यहाँ पर जिस भी प्रोमो कोड को अप्लाई करने पर इंस्टेंट कैशबैक मिल रहा हो उस प्रोमो कोड को आपको अप्लाई कर देना होगा। तो जैसे कि यहाँ पर हम लाइट हंड्रेड प्रोमो कोड को अप्लाई कर देते हैं तो आप यहाँ पर देख सकते हैं हमें यहाँ पर सौ रुपये का कैशबैक मिल रहा है। और ये जो हमारा सौ रुपये का कैशबैक है ये डायरेक्टली हमारे Mobikwik के वॉलेट में क्रेडिट कर दिया जाएगा। और ये जो कैशबैक है ये सिर्फ केवाईसी यूजर्स को ही मिलेगा। तो अगर आपकी मिनी केवाईसी है या फुल केवाईसी है तो आपको ये कैशबैक मिल जाएगा। और अगर हम यहाँ पर रिमूव ऑप्शन पर क्लिक कर लेते हैं, अप्लाई या कूपन ऑप्शन पर क्लिक कर लेते हैं, तो नीचे की तरफ भी हमें यहाँ पर कई सारे प्रोमो कोड्स मिल जाएंगे, जैसे कि बिजली बिल। अगर हम इसको अप्लाई करेंगे तो हमें यहाँ पर तिरानवे रुपये का सुपर कैश मिल रहा है। अगर हम इसको रिमूव ऑप्शन पर क्लिक करके अप्लाई या कूपन ऑप्शन पर क्लिक करते हैं तो क्लिक करने के बाद यहाँ पर अगर हम इंडिया प्रोमो कोड को अप्लाई करेंगे तो ये फर्स्ट यूपीआई ट्रांजैक्शन के लिए अवेलेबल है। कैशबैक फिफ्टी को अगर हम अप्लाई करेंगे तो इसमें हमें पचास रुपये का कैशबैक मिल रहा है। केवाईसी यूज़र्स को ये पचास का कैशबैक मिल जाएगा। तो अब हम चेंज कर लेते हैं इस प्रोमो कोड को। इंडिया प्रोमो कोड को अगर हम अप्लाई करेंगे तो ये भी यूपीआई ओनली के लिए है। जिप 500 प्रोमो कोड को अप्लाई करेंगे तो हमें यहाँ पर चार सौ अड़सठ रुपये का सुपर कैश मिल रहा है अगर हम यहाँ पर पहली बार अपने जिप बैलेंस से पेमेंट करते हैं तो। तो हम यहाँ पर कैशबैक ले लेते हैं सौ रुपये का। तो हम यहाँ पर लाइट हंड्रेड प्रोमो कोड को अप्लाई कर लेंगे और हमें ये सौ रुपये का इंस्टेंट कैशबैक मिल रहा है। तो चलिए अब यहाँ पर हम पे ऑप्शन पर क्लिक कर लेते हैं। क्लिक करने के बाद ये कह रहा है लोडिंग, तो हमें वेट कर लेना है। तो अब आप यहाँ पर देख सकते हैं लिखा हुआ है पेमेंट सक्सेसफुल। अब यहाँ पर चार हज़ार छः सौ अस्सी रुपये का जो हमारा बिल है वो डायरेक्टली हमारे जिप बैलेंस से पे हो चुका है और हमें यहाँ पर सौ रुपये का भी कैशबैक मिल जाएगा अड़तालीस घंटे के अंदर, लेकिन ये दस बीस मिनट में ही मिल जाता है। तो अब हम बैक आ जाते हैं। बैक आने के बाद यहाँ पर इसकी रेटिंग को हम कट कर देते हैं।
उसके बाद यहाँ पर लिखा हुआ है बैलेंस, तो हम यहाँ पर क्लिक कर लेते हैं और यहाँ पर दस हज़ार रुपये में से पाँच हज़ार तीन सौ बीस रुपये रह चुके हैं हमारे जिप बैलेंस में। हिस्ट्री पर क्लिक करेंगे तो चार हज़ार छः सौ अस्सी रुपये का हमारा बिल पे हो चुका है। तो गाइस 20 मिनट के बाद यहाँ पर जो हमारा कैशबैक है वो अब हमें मिल चुका है। यहाँ पर अगर हम अपने वॉलेट पर क्लिक करते हैं तो क्लिक करने के बाद आप देख सकते हैं यहाँ पर सौ रुपये का जो कैशबैक है वो हमारे वॉलेट में ऐड हो चुका है। अब यहाँ पर अगर हम हिस्ट्री ऑप्शन पर क्लिक करते हैं तो यहाँ पर भी आप देख सकते हैं सौ रुपये का कैशबैक ऐड हो चुका है बिल पेमेंट करने पर, जो कि हमने प्रोमो कोड अप्लाई किया था लाइट हंड्रेड, तो उस प्रोमो कोड को अप्लाई करने पर हमें ये बेनिफिट हुआ है। तो गाइस देखा आप सबने, इसी तरीके से आप भी बड़ी आसानी से अपने Mobikwik एप्लीकेशन के थ्रू अपना बिजली का बिल पे करके सौ रुपये का कैशबैक पा सकते हैं। Video पसंद आई हो तो लाइक और शेयर करना और चैनल को सब्सक्राइब करके बेल नोटिफिकेशन पर ज़रूर क्लिक कर लेना। Thank you.